तो दोस्तों, कुछ दिन पहले मैं आप लोगों को एक वीडियो के माध्यम से बताया था कि Indian Air Force के एरियल रिफ्यूलर एयरक्राफ्टों के आवश्यकताओं को पूरा करने को लेके किस तरीके से हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा काम किया जा रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक Indian Air Force के एरियल रिफ्यूलर एयरक्राफ्टों को हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड बनाएगा और इसके लिए पुराने कॉमर्शियल एयरलाइनरों का इस्तेमाल किया जाएगा। हालांकि दोस्तों, इसे लेके इजरायली कंपनी आईएआई के साथ भी एक समझौता हुआ है। पर दोस्तों, अब बताया ये जा रहा है कि फिलहाल इस प्रोजेक्ट को लेके एक बड़ा वादा आया है और ये वादा है एयरक्राफ्टों का कीमत। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि अगर कम संख्या में एयरक्राफ्टों को खरीदा जाता है तो संभावित एयरक्राफ्टों का कीमत अधिक होगा और इसीलिए हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड संभावित Flight Refueling एयरक्राफ्टों के ऑर्डर में संख्या को बढ़ा सकता है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि प्राइस को लेकर इस प्रोजेक्ट में क्या बाधाओं का सामना करना पड़ रहा है और अगर हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ऑर्डर में संख्या को बढ़ाएगा तो कितना एयरक्राफ्टों को Indian Air Force के लिए खरीदा जा सकता है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, Indian Air Force के Flight Refueling एयरक्राफ्टों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और इजरायली कंपनी इजरायली एरोस्पेस इंडस्ट्री के बीच में एक समझौता हुआ है और इस समझौते के तहत दोनों कंपनियों के द्वारा पहले से हासिल किया हुआ Boeing 767 प्लेटफॉर्म को कन्वर्ट किया जाएगा ताकि इसे एक मल्टी मिशन ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट में परिवर्तित किया जाए। और रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि फिलहाल दोनों कंपनी 767 एयरक्राफ्ट के एयरफ्रेम को किस तरीके से कम से कम खर्चे में कन्वर्ट किया जाए और किस तरीके से इसके एयरफ्रेम को कन्वर्ट करना सुइटेबल होगा उसे लेके काम भी शुरू कर चुका है। और दोस्तों, रिपोर्ट के मुताबिक हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के इस प्रोजेक्ट में Indian Air Force भी ऑन बोर्ड है। Indian Air Force की तरफ से हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को एयरक्राफ्टों के कॉन्फ़िगरेशन को तय करने में भी मदद किया जा रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक प्रोजेक्ट के अंतर्गत पहले टोटल छह एयरक्राफ्टों को हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा Indian Air Force के लिए कन्वर्ट किया जाएगा, पर हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड इससे भी अधिक मात्रा में ऑर्डर को एक्सपेक्ट कर रहा है। दोस्तों, प्रोजेक्ट के लिए जो Boeing 767 प्लेटफॉर्म को चुना गया है, असल में ये एक मिड साइज के wide body twin jet airliner है। और रिपोर्ट के मुताबिक अगर Indian Air Force के लिए ऐसे कोई पुराने एयरक्राफ्ट खरीदा जाता है जिसका एज 10 साल से कम हो तो इसका दाम करीब करीब 90 मिलियन डॉलर तक हो सकता है। हालांकि अगर एयरक्राफ्ट के उम्र 20 साल के आसपास हुआ तो इसका लागत पैंसठ मिलियन डॉलर के आसपास होगा। और दोस्तों, यहाँ पे 20 साल के आसपास के एयरक्राफ्टों को कन्वर्ट करने का बात सुन के आप लोगों के मन में ये सवाल उठ रहा होगा कि अगर इसमें खर्चा करके कन्वर्ट किया जाता है तो क्या फायदा है, क्योंकि 20 साल की उम्र तो काफी अधिक होता है और कुछ ही साल के बाद इसे रिटायर कर दिया जाएगा। तो आपके जानकारी के लिए बता दूं कि mrtt जैसे एयरक्राफ्ट मतलब मल्टी रोल ट्रांसपोर्ट tanker जैसे एयरक्राफ्ट काफी कम इस्तेमाल होता है। ऐसे में कम यूटिलाइजेशन के कारण 20 साल जैसे उम्र के एयरक्राफ्ट भी लंबे समय तक Indian Air Force के सेवा में रह सकता है। ऊपर से कॉमर्शियल एयरलाइनर में 20 साल का इस्तेमाल मतलब उतना ज्यादा इस्तेमाल नहीं होता है और कॉमर्शियल एयरलाइनर में ऐसे एयरक्राफ्टों को भी लंबे समय तक इस्तेमाल किया जाता है। मतलब कुल मिला के 20 साल पुराने एयरक्राफ्टों को खरीदना भी कोई खराब डिसीजन नहीं होगा। दोस्तों, एयरक्राफ्टों को कन्वर्ट करने को लेकर हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और इजरायली एरोस्पेस इंडस्ट्री के बीच में जो समझौता हुआ है उसके तहत एयरक्राफ्ट के मेजर पार्ट्स जैसे कि स्ट्रक्चर, विंग और सिस्टम्स को संपूर्ण रूप से रिप्लेस, अपग्रेड और रिफर्निश किया जाएगा। हालांकि इसके अलावा Boeing 767 एयरक्राफ्टों को नया इंजन भी मिलेगा और नया मिलिट्री ग्रेड के एवियोनिक्स भी मिलेगा, जिनमें state of the art glass cockpit से शुरू करके नया सेल्फ प्रोटेक्शन सिस्टम और कुछ अन्य मिलिट्री ग्रेड के सिस्टम भी शामिल रहेगा। हालांकि इसके इतर Indian Air Force के स्पेसिफिकेशन के मुताबिक कुछ स्पेसिफाइड इक्विपमेंट भी लगाया जाएगा, पर फिलहाल इस तरीके के इक्विपमेंटों के जानकारी को गोपनीय रखा गया है। पर दोस्तों, वहीं पे प्रोजेक्ट को लेके हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का ये मानना है कि ये जो छह एयरक्राफ्टों का ऑर्डर हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के सामने रखा गया है, ये Indian Air Force के लिए काफी नहीं होगा और कम से कम Indian Air Force को ऐसा अठारह एयरक्राफ्टों का आवश्यकता हो सकता है। और दोस्तों, ये अठारह एयरक्राफ्टों को आवश्यकता पड़ने पे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा इस तरीके से भी कॉन्फ़िगर किया जा सकता है कि इसका इस्तेमाल खाली aerial refueling में नहीं बल्कि ट्रूप मूवमेंट और कार्गो ट्रांसपोर्ट में भी किया जा सकता है। हालांकि इसके अलावा बताया यह भी जा रहा है कि इन एयरक्राफ्टों को ऐसे भी कॉन्फ़िगर किया जा सकता है कि aerial refueling के अलावा एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल इलेक्ट्रॉनिक इंटेलिजेंस, सिग्नल इंटेलिजेंस और इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सपोर्ट मेजर के रूप में भी किया जा सके। दोस्तों, यहाँ पे आपके जानकारी के लिए ये भी बता दूं कि अगर इसमें इस तरीके के सिस्टम को लगाया जाता है तो एयरक्राफ्टों को हवा में कम्युनिकेशन हब या फिर कमांड एंड कंट्रोल पोस्ट के रूप में भी इस्तेमाल किया जा सकेगा। पर दोस्तों, जिस प्रोजेक्ट को लेकर हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड आगे बढ़ रहा है, इस प्रोजेक्ट के सामने प्राइस एक बहुत बड़ा चुनौती हो सकता है, क्योंकि अगर कम संख्या में एयरक्राफ्ट Indian Air Force की तरफ से खरीदा जाता है तो एयरक्राफ्टों को कन्वर्ट करने में और एयरक्राफ्टों के रिलेटेड इक्विपमेंटों को डेवलप करने के लिए जो पैसा खर्चा होगा वो सही ढंग से वसूल नहीं हो सकेगा। हालांकि दोस्तों, अगर एयरक्राफ्टों के प्राइस को ही देखा जाए तो इसके कारण पहले भी कई बार इस तरीके के एयरक्राफ्ट खरीदने के डील रद्द हो चुका है और कई बार इस तरीके के डील को लगभग लगभग संपूर्ण करने के बाद बंद भी करना पड़ा। दोस्तों, ऐसे डील में सबसे पहले भारत की तरफ से Airbus A three thirty M R T T aircraft को चुना गया था। आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इन एयरक्राफ्टों को टेंडर के तहत Indian Air Force के द्वारा एक बार नहीं बल्कि दो बार चुना गया, पर दोनों बार ही एयरक्राफ्टों के भारी कीमत के कारण एयरक्राफ्टों के डील को रद्द किया गया। दोस्तों, पहली बार Indian Air Force की तरफ से जब A three thirty M R T T aircraft को चुना गया था तब कीमत के कारण इसे डायरेक्टली रद्द नहीं किया गया, बल्कि इसके एक ऑल्टरनेटिव ऑप्शन भी फ्रेंच Air Force के सामने रखा गया, जहां पे बताया गया था कि अगर खरीदा नहीं जाता है तो कम से कम एक ए थ्री थर्टी एयरक्राफ्ट को फ्रांस से लीज में लिया जाएगा, जबकि बाकी के एयरक्राफ्ट मतलब पांच एयरक्राफ्ट को Airbus के सामने एक प्रपोजल के तहत लीज में लेने का बात रखा गया। हालांकि दोस्तों, लीज के जो टर्म्स एंड कंडीशन होता है वो काफी कॉम्प्लिकेटेड होने के कारण इस तरीके के प्रपोजल को बाद में रद्द कर दिया गया। पर Airbus के तरफ से भारत के सामने और एक ऑल्टरनेटिव रखा गया और इस ऑल्टरनेटिव के तहत Airbus के द्वारा छह साल पुराना सिविलियन ए थ्री थर्टी एयरक्राफ्ट का ऑफर रखा गया, जिसे कि M R में कन्वर्ट किया जाए। हालांकि दोस्तों इसका भी रद्द होने के पीछे कारण है कीमत, क्योंकि तब इन एयरक्राफ्टों का कीमत 240 मिलियन डॉलर बताया गया था, जबकि अगर brand new Airbus A330 mrtt aircraft को खरीदा जाए तो इसका कीमत करीब करीब 325 से लेकर 340 मिलियन डॉलर पर यूनिट है। पर उस कीमत में भी अगर Indian Air Force के द्वारा एमआरटीटी प्रोजेक्ट को रद्द किया गया है तो ऑब्वियसली छह साल पुराना एयरक्राफ्ट उससे थोड़ा कम कीमत में Indian Air Force नहीं खरीदेगा, जिसे ऊपर से कन्वर्ट करना पड़े। दोस्तों हालांकि Indian Air Force के सामने ए थ्री थर्टी ही एकमात्र ऑप्शन नहीं था, बल्कि इससे तीन गुना सस्ता प्लेटफॉर्म का भी एक ऑफर था, पर कई सारे कारणों के वजह से Indian Air Force की तरफ से इसे भी चुना नहीं गया। दोस्तों ये प्लेटफॉर्म है Ilyushin 78 MKI। दोस्तों Ilyushin 78 MKI सस्ता होने के साथ साथ ये Indian Air Force के प्रेजेंट फ्लीट में ऑलरेडी इस्तेमाल हो रहा है, जो कि इसके संभावनाओं को तो बढ़ाता है, लेकिन दोस्तों प्रेजेंट फ्लीट के जो Ilyushin 78 aircraft है इसका सर्विसेबिलिटी सबसे निचले दर का है। ऊपर से रशिया की तरफ से स्पेयर पार्ट्स के सप्लाई को लेकर जो डिले किया जाता है वो एयरक्राफ्टों के सर्विसेबिलिटी को और निचले दर्जा का करता है। हालांकि दोस्तों इसके अलावा एयरक्राफ्ट में और एक इशू है और वो है इसके नॉइज और एमिशन, जिस कारण एयरक्राफ्टों को जब भी किसी मिलिट्री एक्सरसाइज के लिए विदेश में भेजा जाता है तब सिविल एविएशन अथॉरिटी की तरफ से एयरक्राफ्ट को नॉन सिविलियन रूट ही प्रोवाइड किया जाता है। और दोस्तों ये एक बहुत बड़ा कारण है जिसके कारण Indian Air Force की तरफ से Ilyushin 76 या Ilyushin 78 जैसे प्लेटफॉर्म को इतना पसंद नहीं किया गया। हालांकि दोस्तों इस टेंडर में एक तीसरा ऑप्शन भी था, लेकिन दोनों बार ही टेंडर में इस एयरक्राफ्ट के बिड को आखिर मोमेंट में हटा लिया गया। मैं यहाँ पे kc 46 pegasus का बात कर रहा हूँ। दोस्तों दोनों बार ही Boeing के द्वारा एयरक्राफ्ट के ऑफर के मामले को रिफ्यूज कर दिया गया, जिसके पीछे कुछ और कारण नहीं था बल्कि एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन स्टेबल ना होना था। रिपोर्ट के मुताबिक जब Indian Air Force की तरफ से टेंडर जारी किया गया था तब Pegasus एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन स्टेबल नहीं था और Boeing की तरफ से बताया गया कि एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन स्टेबल होने के बाद ही इसे ऑफर किया जाएगा। और दोस्तों ये जो Pegasus aircraft है ये असल में कुछ और नहीं बल्कि Boeing 767 aircraft के ही एक मॉडिफाइड एरियल रिफ्यूलर वर्जन है। और दोस्तों अमेरिका के कंपनी की तरफ से निर्माण किया हुआ ये Pegasus aircraft असल में ए थ्री थर्टी के मुकाबले में काफी अधिक सस्ता है और रिपोर्ट के मुताबिक इसके पर यूनिट का कीमत करीब करीब 250 मिलियन डॉलर के आसपास है। हालांकि अब Indian Air Force की तरफ से इन 767 प्लेटफॉर्म को ही मॉडिफाई किया जाएगा, जिसका इस्तेमाल करके kc 46 pegasus का निर्माण किया गया है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को ही प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।